Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे T.S. Eliot की poem gerontion के बारे में। थॉमस स्टर्न्स एलियट एक American British poet, essayist, publisher, playwright, literary critic और एडिटर थे। इन्हें पोएट्री में मॉडर्निस्ट मूवमेंट के लीडर और द वेस्टलैंड और फोर क्वार्टेट्स जैसे वर्क्स के ऑथर के रूप में जाना जाता है। 1948 में T.S. Eliot को लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ भी मिला। gerontion 1920 में पब्लिश हुई थी, जिसका मतलब है ऑफ ओल्ड एज, और poem में जो स्पीकर है वो भी एक ओल्ड मैन है और उनके थॉट्स और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद की जो सिचुएशंस थी उसे ही डिपिक्ट करते हैं। poem में ओल्ड मैन जो है वो एक घाटी या वैली में एक घर में किराएदारों के साथ रहता है। वहाँ एक फील्ड भी है। poem में राइम या रिदम नहीं है, ये फ्री वर्स फॉर्म में है। poem में ये जो ओल्ड मैन है वर्ल्ड वॉर में भाग नहीं ले पाए, जिसका इन्हें अफसोस है, और समाज में जो भ्रष्टता फैल गई है उसके बारे में बात करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। poem की शुरुआत एपिग्राफ से होती है। Thou hast nor youth nor age, but as it were an after dinner sleep, dreaming of both. ये लाइंस शेक्सपियर के प्ले मेजर फॉर मेजर से ली गई है, जिसका मतलब है कि तुम ना ही यंग हो ना ही बूढ़े हो। ऐसी सिचुएशन है कि जैसे जब कोई खाने के बाद सोता है और दोनों के ही सपने देख रहा हो, यानी तुम्हारी लाइफ मीनिंगलेस है, यूजलेस है। Here I am an old man in a dry month, being read to by a boy waiting for rain. कि यहाँ gerontion जो स्पीकर है वो अपना डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं कि यहाँ मैं एक बूढ़ा आदमी हूँ। इन अ ड्राई मंथ का मतलब है कि ज़िंदगी के ऐसे समय में जहाँ खुशी नहीं है, पैशन नहीं है, यूरोप में लोग स्पिरिचुअलिटी भूल गए हैं और एक लड़का है जो स्पीकर को कुछ पढ़कर सुना रहा है। रेन यहाँ मेटाफर के रूप में यूज़ की गई है, यानी रेन का मतलब है अच्छा समय, खुशहाली के इंतजार में है। I was neither at the hot gates. यहाँ हॉट गेट्स का मतलब है एक ग्रीक सिटी जिसका नाम थर्मोपाइल था, जहाँ बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई। तो पोएट उनमें से किसी लड़ाई में नहीं थे। Nor fought in the warm rain, nor knee deep in the salt marsh, heaving a cutlass. कि ना ही कभी किसी गर्म प्रदेश में लड़ाई की, ना कभी बारिश में भींगे। ये सब एक सोल्जर की कंडीशन है कि जब वो लड़ाई में या किसी बैटल में होता है तो उसे क्या-क्या सहना पड़ता है। ना ही स्पीकर कभी दलदली भूमि पर खड़े रहे, ना झाड़ियों को काटने के लिए कटलेस, जो एक औजार का नाम है, उसका यूज़ किया।
बिटन बाय फ्लाइज फाउट, ना ही मच्छरों द्वारा काटा गया क्योंकि उन्होंने किसी लड़ाई में हिस्सा नहीं लिया। My house is a decayed house. यहाँ डिकेड हाउस के तीन मतलब हैं। फर्स्ट, gerontion की बॉडी जो अब बूढ़े और कमज़ोर हो चुके हैं। दूसरा रेफरेंस है वो घर जिसमें अभी वो रह रहे हैं। और थर्ड की मॉडर्न सिविलाइजेशन में लोगों की स्पिरिचुअलिटी डीके हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी है। And the Jew squats on the window sill, the owner spawned in some estaminet of Antwerp, blistered in Brussels, patched and peeled in London. और घर का ओनर एक ज्यू है। ज्यू पुराने ज़माने से ही लैंडलॉर्ड रहे और लोगों को उधार पर पैसे दिया करते थे। तो gerontion के लैंडलॉर्ड भी एक ज्यू हैं जो खिड़की की दहलीज पर बैठे हैं, जिसका जन्म एंटवर्प के किसी रेस्टोरेंट में हुआ। ब्रुसेल्स उसने अपना समय बर्बाद किया। ब्लिस्टर्ड का मतलब है फिजिकल और स्पिरिचुअल डीके। और लंदन में ड्रेस्ड अप हुए। पैच्ड एंड पील्ड एक कल्चर है जिसे विंडो ड्रेसिंग यानी दिखावा या ऊपरी दिखावट मान सकते हैं, तो वो लंदन में की ओनर ने। The goat coughs at night in the field overhead, rocks, moss, stone, crop, iron, muds. यहाँ गॉड का मतलब है हेल्थ और किसी काम को करने की क्षमता, तो वो कमज़ोर पड़ चुकी है, बीमार है। और स्पीकर रॉक्स, मॉस यानी काई, प्लांट, गंदगी से घिरे हैं, यानी वो अपनी आसपास की सिचुएशन बता रहे हैं और ये सारी चीज़ें मॉडर्न सिविलाइजेशन की भ्रष्टता को इंडिकेट करती है। The woman keeps the kitchen, makes tea, sneezes at evening, poking the peevish gutter. और उनके घर में देखभाल के लिए एक औरत है जो किचन संभालती है, वो भी बीमार है और वो गंदे गटर में झांकती है, यानी कि अभी जिस हालात में, जिस जगह पर gerontion रहते हैं वो बहुत गंदी है। I am an old man, a dull head among windy spaces. मैं एक बूढ़ा आदमी हूँ और डल हेड, क्योंकि सब कुछ इतनी तेज़ी से बदल रहा है, पर gerontion अपने ही ख्यालों में है, बूढ़े हो चुके हैं और लाइफ में स्पिरिचुअल खालीपन को फील करते हैं। Signs are taken for wonders, we would see a sign. यानी अब अगर हमें भगवान कोई साइन देते भी हैं तो लोग उसे आश्चर्य समझते हैं, उस पर भरोसा नहीं करते। साइंस क्रिश्चियनिटी से रिलेटेड है कि जब क्राइस्ट का जन्म हुआ था तो ज्यूस को एक तारे के रूप में साइन मिला था, लेकिन अब लोगों को हर चीज़ के लिए साइंटिफिक प्रूफ की ज़रूरत है।
The word within a word यानी क्राइस्ट ने धरती पर आकर प्रेम का संदेश दिया, भगवान से जोड़ा। Unable to speak a word, पर अब लोग किसी भी साइन को समझने के लिए इतने डीप चले जाते हैं कि साइन का मतलब ही चेंज हो जाता है, उसका कुछ मतलब ही नहीं रह जाता है। Swaddled with darkness, in the jouissance of the year came Christ the tiger, यानी जब जीसस आए तो उन्होंने इस दुनिया के अंधेरों को सहा, हमारे पापों को अपने ऊपर ले लिया। और नेचर में स्प्रिंग, जब लाइफ रिन्यू हो जाती है तो क्राइस्ट बुराइयों के अंत के लिए आए। पर अब जो स्थिति है वो दयालु रूप में नहीं लेकिन टाइगर के फॉर्म में यानी क्रोध के साथ आएंगे। In depraved May dogwood and chestnut flowering Judas. Depraved यानी भ्रष्ट, और मैं का मतलब रेनेसांस के काल से है। तो दुनिया इतनी भ्रष्ट हो गई है कि डॉगवुड चेस्टनट जो दो फूल हैं उनकी तरह जुडास फल फूल रहे हैं। जुडास ने ही क्राइस्ट को धोखा दिया था, तो ऐसे ही लोग फ्लावर कर रहे हैं। To be eaten, to be divided, to be drunk among whispers. तो ये क्रिश्चियनिटी में परम प्रसाद ग्रहण करने की प्रथा है जिसमें रोटी के दो भाग कर उसे क्राइस्ट का शरीर मान खाया जाता है और वाइन जो क्राइस्ट के ब्लड को डिनोट करता है उसे पिया जाता है यीशु के क्रूसिफिकेशन को याद में। अमंग विस्पर्स यानी करप्शन, तो इन प्रथाओं में भी यानी कोई फेथ नहीं बचा था। By Mister Silvero with caressing hands at Limoges who walked all night in the next room. Mister Silvero जो एक बहुत बड़े आर्टिस्ट हैं वो लिमोजेस श्राइन, तीर्थ स्थान जो फ्रांस में है, वहाँ आते हैं। वहाँ की इमेजेस को केवल ऊपरी तौर पर देखते हैं, उनकी महत्ता को नहीं समझते, उन्हें टच करते हैं लेकिन उसके मोरल सिग्निफिकेंस को नहीं समझ पाते। By Hakagawa bowing among the Titians. ठीक ऐसे ही हाकागावा जो एक दूसरे आर्टिस्ट हैं, टीटियंस की पेंटिंग को देखते हैं, उनके आगे सर झुकाते हैं पर उनकी महान पेंटिंग के पारंपरिक विशेषता को नहीं समझते। By Madame de Tornquist in the dark room shifting the candles. ऐसे ही मडामे डी टॉर्नक्विस्ट जो मरे हुए लोगों को बंद कमरे में कैंडल्स जलाकर बुलाती हैं, ये क्रिश्चियनिटी के खिलाफ है और उनके कमज़ोर फेथ को दिखाता है। Fraulein von Kulp who turned in the hall one hand on the door. Fraulein von Kulp जो एक यंग मॉडर्न वुमेन है, एक स्पिरिचुअल सेरेमनी में आई है, पर आधे मन से वहाँ है और वहाँ से भागने के लिए उत्सुक हैं और मौके की तलाश में है।
Vacant shuttles weave the mind, यानी कि जो सिविलाइजेशन है वो किसी काम की नहीं, अनप्रोडक्टिव है और स्पिरिचुअली सभी फेथलेस हैं। I have no ghosts an old man in a draughty house under a windy knob, यानी gerontion को इन सुपरनैचुरल चीज़ों में विश्वास नहीं। वो एक बूढ़े आदमी है जो इस हवादार घर में है जिन्हें हवा के तेज झोंकों द्वारा डिस्टर्ब किया जाता है। After such knowledge what forgiveness, यानी इतनी आधुनिक नॉलेज और एक्सपीरियंस के बाद फेथ और दैविक चीज़ों के लिए कोई जगह नहीं है। फॉरगिवनेस का मतलब है भगवान की अनुकंपा पर जिसकी इस साइंटिफिक वर्ल्ड में कोई जगह नहीं है। Think now, history has made cunning passages, contrived corridors, यानी इतिहास में कई धूर्त और चालाक योजनाएं दर्ज हैं। मैनिपुलेटेड कॉरिडोर्स यानी लिंक्स हैं। And issues deceives with whispering ambitions, guides us by vanities. और इतिहास में हमें धोखा मिला है राजाओं और पॉलिटिशियंस के स्वार्थ से भरे एम्बिशंस के कारण। कई बार विश्वासघात हुआ और ये हमें गाइड करने का दिखावा है। Think now, she gives when our attention is distracted, यानी इतिहास में ही हमें कुछ भी तब मिला जब उस तरफ हमारा ध्यान नहीं था। And what she gives, gives with such supple confusions that the giving famishes the craving. और जो भी ज्ञान मिला, रिजल्ट्स मिले, वो फ्लेक्सिबल कन्फ्यूजन्स के साथ मिले, यानी जो भी ऐतिहासिक घटना हुई उसमें उसकी दिशा और कारणों का अभाव रहा, और जब ज्ञान मिला तो डिज़ायर फॉर नॉलेज ही कम हो गई, खत्म हो गई। Gives too late what's not believed in or if still believed in memory only reconsidered passion. इतिहास से ज्ञान या कंक्लूजन्स इतने लेट से मिलते हैं कि फिर उस पर विश्वास ही नहीं रहता, और अगर रहता भी है तो इसे सेकेंड, सेकेंड हैंड एक्सपीरियंस की याद के रूप में ही माना जा सकता है। Gives too soon into weak hands what's thought can be dispensed with till the refusal propagates a fear. यानी अब जो इतिहासकार होते हैं वो अपने कंक्लूजन्स को जब हमारे सामने रखते हैं तो कोई उन्हें मानता ही नहीं, कोई कन्विंस नहीं होता और उसका लोगों पर कोई असर नहीं होता। और रिफ्यूज़ल का मतलब है फेथ या विश्वास को रिजेक्ट करना, और जब फेथ यानी आस्था नहीं बचती तो फिर डर पैदा होता है।
Think neither fear nor courage saves us. और हमारा डर और साहस दोनों में से कोई भी हमें नहीं बचा पाता, क्योंकि ये गलत दिशा में बढ़ चुके होते हैं। Unnatural vices are fathered by our heroism. Virtues are forced upon us by our impudent crimes. हमारे साहस से, हीरोइज्म से कई अप्राकृतिक अवगुणों का जन्म होता है, पर कई बार हमारे क्राइम्स से भी अनएक्सपेक्टेड और पॉजिटिव रिजल्ट आते हैं, जैसे नए समाज का जन्म होता है। These tears are second from the wrath bearing tree. और युद्ध से जो दुखी होकर आंसू बहते हैं वो एडम के शोक करने के बराबर है जब उसने फॉरबिडन ट्री का फल खाकर शोक किया था। The tiger springs in the new year us he devours. The tiger यानी क्राइस्ट, जो द सेकेंड कमिंग बाइबल में मेंशन्ड है, तो क्राइस्ट आएंगे और हमें हमारे पापों की सजा देंगे। मॉडर्न यूरोप में धार्मिक विचारधाराओं को नकार दिया गया है उस कारण। Think at last we have not reached conclusion when I stiffen in a vented house. यानी gerontion अभी भी ये स्पिरिचुअल डीके क्यों हुआ इसका आकलन नहीं कर पाए हैं। वो भी अब बूढ़े हो गए हैं और ये शरीर, इस जीवन का मूल्य हमें आस्था के रूप में चुकाना चाहिए। Think at last I have not made this so purposelessly, यानी सोचे, विचार करें, ये आकलन gerontion ने निरुद्देश्य नहीं बनाया। And it is not by any concitation of the backward devils, और ये मेरे अंदर समाये किसी बुरी आत्मा का षड्यंत्र भी नहीं है। I would meet you upon this honestly, I that was near your heart was removed therefrom. यहाँ स्पीकर कह रहा है कि मैं तुमसे इस बारे में सच कहूँगा, कभी मैं भी आस्था और विश्वास से भरा था, पर अब क्रिश्चियनिटी से दूर हो गए हैं। To lose beauty in terror, terror in inquisition, I have lost my passion. Why should I need to keep it, since what is kept must be adulterated? मनुष्य ने भगवान को सुंदरता के रूप में प्यार किया, पर यह प्रेम अब डर में बदल गया है। लोग भगवान से डरते ज़्यादा हैं क्योंकि वो उन्हें उनके पापों की सज़ा देंगे। अब gerontion में आस्था नहीं बची और कैसे रहे, क्योंकि इस मॉडर्निटी के कारण, मटेरियलिज्म के कारण आस्था डैमेज हो गई है, उसमें मिलावट हो गई है। I have lost my sight, smell, hearing, taste and touch. How should I use it for your closer contact? Gerontion physically कमज़ोर हो गए हैं, उनके देखने, सुनने, सूंघने, स्वाद और महसूस करने की, फील करने की शक्ति कम हो गई है, तो अब वो फिजिकल कांटेक्ट नहीं रख सकते। कुछ क्रिटिक्स के अनुसार यहाँ gerontion अपने बिलव्ड के साथ फिजिकल कांटेक्ट की बात कर रहे हैं।
These with a thousand small deliberations protract the profit of their chilled delirium. यानी इन थॉट्स के साथ ही कई छोटे मोटे विचार स्पीकर के दिमाग में आए और इन्होंने पैशन के सेटिस्फैक्शन के लिए तसल्ली को लंबा कर दिया जो ठंडा पड़ चुका था। Excite the membrane when the sense has cooled with pungent sauces multiply variety. यानी जब लोग अपनी सेक्सुअलिटी को खोने लगते हैं तो कई मेडिसिन्स का यूज़ करते हैं। जस्ट एज मॉडर्न मैन जो भगवान में अपनी आस्था खो चुका है, लेकिन सोचता है किसी उपासक या फिलॉसफी के अधीन वो अपनी फेथ को रीगेन कर लेगा। In a wilderness of mirrors, और इधर उधर भटकता रह जाता है। What will the spider do? Suspend its operations, will the weevil delay? तो किसी मकड़ी के जाले की तरह ही स्पिरिचुअल डीके को ये एफर्ट्स रोक नहीं पाएंगे। और जैसे स्पाइडर जाल बनाना नहीं छोड़ता तो वैसे ही स्पिरिचुअल डीके को इन आर्टिफिशियल डिवाइसेस से नहीं रोका जा सकता। डी बेल हैश फ्रेस्का, मिसेस कैमल, वर्लेड, ये कुछ रियल लोगों के नाम हैं जिनका शरीर मृत्यु के बाद कणों में टूट गया और आउटर स्पेस में बिखर गया। Beyond the circuit of the shuddering bier, in fractured atoms, gull against the wind in the windy straits of Belle Isle. Gerontion ये मानते हैं कि ये यूनिवर्स भी खत्म हो जाएगा और मॉडर्न मैन भी टुकड़ों में बिखर जाएगा। जैसे गुल जो एक सी बर्ड है तूफान में स्ट्रगल स्ट्रगल करता है इजल में जो नॉर्थ अटलांटिक में एक आइलैंड है। और running on the horn white feathers in the snow the gulf claims, या हॉर्न या जो प्रक्षिप्त भाग होता है केप हॉर्न नॉर्थ अटलांटिक में है, वहाँ ये सी बर्ड अपने स्ट्रगल के बाद बर्फीले तूफान में मर जाता है। And an old man driven by the trades to a sleepy corner. और यहाँ gerontion अपनी बात कर रहे हैं जो मॉडर्न सिविलाइजेशन के हाथों मजबूर है, अब एक फ्रूटलेस एंड की तरफ बढ़ चुके हैं। Tenants of the house thoughts of a dry brain in a dry season. In lines का मतलब है कि मॉडर्न लोगों के पास कोई अंतिम आश्रय नहीं है, वो लोग किराएदार की तरह ही एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, रूटलेस हैं। gerontion ने अपने बंजर थॉट्स उस जोड़ीदार व्यक्ति को, लड़के को बताए और इस तरह से पोएम खत्म हो जाती है। Thank you.